अच्छे के गाओं का दोरा करके आया हम हेलिकॉप्टर से देखा है कि किता नश्ट हुआ है। आज ये राजदीती का मौका नहीं है। पर आवश्चक है कि हम सुजाब दें और पूरी मदद करें। सुजाब दें राज्जी सरकार को, मुख्यमंत्री को। इस आपदा में, इस प्रकार की आपदा मैंने कभी देखी थी। जो मैंने आज देखी इसके बाद मैं शिपपूरी और शोपूर जा रहे हुए। पूरे गौलियर, चंबल, संभाग, रभाविक है। छोटी सरके होई, बड़ी सरके होई, हजारों हेक्टर जमेल नश्ट हुई है, फसल नश्ट हुई है। इसका कैसे आफिलत किया जाएगा जो फसल नश्ट हुई है। जो मकान तूटे हैं, जो आज रिलीफ क्यांप में हैं, इन सर्फ वापस कैसे लाए जाएगे। केबल घोश्टा है करके से, कोई रिलीफ, कोई फाइदा लोगों को ने होने वाला है। तो मेरा तो एक ही प्रश्ट है, राज्य सरकार से, कि आप ये बदा देजिए, कि क्या आप प्रबंद कर रहे हैं और कौन से सीमित समय में ये रहात पहुंच जाएगी। किते सारे पुल टूटे, छोटे पुल टूटे, बड़े पुल टूटे, गाउं की सड़के में देख के आ रहा हूँ, नश्ट हैं। गाउं का गाउं खाली है। बहुत चारे गाउं में जो एक व्यक्ति नहीं है। ये हालत है। उनको रिलीफ कैंप में बेजाएं। उनको वापस आना है, जो भी उनका मकान बचाएं। हमारा किसान होई, हमारा नौजबान होई जिसके पास कोई भर नी रहा। हमारी मात्राइं और बहने होई, हमारे छोटे वेपारी होई, उनकी छोटी-छोटी तुकाने भैग गई है। तो यह क्या है, मैं तो कहता हूँ कि यहां तो अगले साल बर के लिए आप बिजली पूरी माफ करिए। मैं तो कहता हूँ कित्ता आप यह आपने का लगबग 20 लोगों की मिलती हुई है। कोई कभी कहते हैं, चार लाग रुपए राज्य सरकार देगा, केंच सरकार से कहते हैं, दो लाग रुपए मिलेंगे। बर ठीक है, जो भी आप दे रहें, यह बता देजी कब और कहां पहुँचेंगे। सीमेट समय बता देजी। यह आजावशक्ता है। और केबल, शो मैंशिप की, ड्रामा की राज्य की, यह दिखावा करना, इससे कोई फाइदा नहीं। पिछले दस दिनों में यह दिखावा बहुत हो गया। मैं तो मान्य मुख्य मंत्रजी से निवेदर कर रहा हूँ। कि वे खली रूप में आए, मीडिया के सामने आए, सीमेच में बताएं। आखणे कित्ते पोल, कित्ते किलोमीटन सड़क, कित्ते बिखली की विवश्ता हुए है। ट्रांस्फोंमर गिर गए हैं, ट्रांस्फोंमर खड़ाब हो गए हैं। डूप गए हैं। यह आज परिस्ते थी यह प्राकर देगा आपदा नहीं है साब यह पुल से पानी छोड़ दिया इससाब देना था यह अचानक थोड़े बारश गिराती है मौसम विवाग पूरा सैटेलाइट की पिक्चर देता है उसके बाद उसका इंटर्पेटेशन करता है है जैसे आज उन्हें का हुगा है कि दत्या और व्रिंग जोन में शिपद्पूरी रेड लाल जोन में शिपद्पूरी यह फैक लाड़ों में वहांच इतनी बारश गिर सकती है जब आप देख रहे हैं और यह दो दिल पहले यह बता देते तो यह सब तो पहले से पता था कि तो अचानक यह आपदा नहीं आई दो दिन पहले से पता था कि यह ऐसी बारिश आने वाली है यह तो इनों ने लोग समा में काक स्टेटमेंट दिया कि ओक्सिजन के खारण कोई बिरत्य नहीं हुई अब जूट बोलने का तो कोई अंत नहीं जो सरकार जूट प्रटिगी हुई है हर चीज में जूट करोना में कितनी ऑक्सिजन थी कितना इंजेक्शन थी मैंने गौलियर में इंजेक्शन और बड़े शरम की बात है कि सब देशों ने अभी तीन दिन तक इंडिया को बैंड किया था कि आप आनी सकते हमारे कि हमारे देश में आप आ नहीं सब्सक्राइब कि इंडिया को खेवर बैंक कि अंतर राश्ट्रिय मीडिया ने आप वाशिल्टन पोस्ट देखिए नियुवर्क टाइम देखिए क्या-क्या उन्होंने लिखा है क्या-क्या सचाई लिखिए कित्ती कित्ती मृत्य हुई और जिस्क जो लाश ले जा रहा है सब्सक्राइब देखिए इसे यह एम नहीं मान तो कहता हूं असी प्रतीशत यह तो सवागबारों में निकला है असी प्रतिशत लाशे हैं जो कपिस्तान में गई और शम्चानगाट में गई असी प्रतिशत कोबिट के कारण उनकी मिलती हुए लाखों में इनकी संक्या है अब बाज़्पागाली आरोफ है कि कांग्रेस अपना घर तो समाल नहीं को आदी हमारे घर की चिंता ना करें यहां दत्या में खास जो पॉंग्रेस के जो बीजेबी के नेता हैं यह कैसे चुनाब जीतने और आगे चुनाब जीतने का कैसा प्रबंद कर रहे हैं तक दबाने है कि अन्त में जंता गवाए ना कमलनात की बात सुने ना मुख्यमंतरी जी की बात सुने मैं तो कह रहा हूँ जंता से पूछ ले और में मीडिया से भी यागने करता हूं कि आप जंता से पूछ लेजिए जो प्रभावित हैं पूछ लेजिए उचे जरोस्तम जी लिफ्टिंग हो रहे हैं हलिकोप्टर से क्या करें देखिए ये ड्रामा की राजनीती कलाकारी की अधिवासी दिवस नी मना रहे मैंने आधिवासी दिवस की छुट्टी डिक्लेर करी थी पैसा दिया था कि वहां आप फंक्शन करिये जो कोई ना कोई कारेक्रम करिये हर जिले में आज हमारा प्रजेश आधिवासी बहुल पतुष है और ये कर रहे हैं अन्य मांख दो दिन पहरे पहुंचा आन्य यहाला था है यह उत्षब बना रहे हैं यह क्या उत्षब बनाने का समय है सब्सक्राइब का परिवार बात का आरोप लगा रहे हो कि रहे है अगले नेतन नकुलनाथ जी और जय वर्दन जी होंगे परिवार बात का आरोप लगाएं नकुलनाथ जी ऐसी कुछ मंद्पतेश की राजनीची में दखन देते यह भी आप जानते हैं वह चिद्वाड़ा तक्सी बेखा हैं मैंने तो उनको फई दौरे में बेजा नहीं बिल्कुल क्योंकि मैंने का थी यह सब पर राजनाथ सिं देखिए सर्वे तो साफ दिख रहा है कि कैसे वकान तूटे हैं कैसे गाओं काली के खाली पड़े हैं एक व्यक्ति नहीं गूम रहाता गाओं हम तो 200 फूट की हैट्स परते वहां उस हाइट से तो शकल भी पजारी जाती है एक व्यक्ति नहीं निकल रहा था यह आला थे पूल तूटे हैं फसल चौपट हैं जमीन नश्ट है तो यह तो बहुत बड़ा आपदा पूरे प्रदेश के लिए हैं चलिए बहुत बहुत धनेवाद आता हैं